नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel U N L eight ball pool में। तो आज हम आपके लिए एक बार फिर से दो ऐसी ट्रिक्स लेके आए हैं जिनकी इंपॉर्टेंस एंड डिमांड बहुत ज़्यादा है eight ball pool game में। First name change trick and second how to convert Facebook account into Miniclip I D in latest version five point four point two. ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो फुल इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारे नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक ही होंगे। जिन्होंने मेरी ओल्ड वीडियोस देखी होंगी उन्हें पता होगा कि मैं पहले भी इन टॉपिक्स पर वीडियो बना चुका हूं, बट कुछ व्यूअर्स को प्रॉब्लम्स हो रही थी समझने में, तो इसलिए मैं एक बार फिर से आपको ये ट्रिक्स करके दिखाऊंगा latest version five point four point two में। अगर आप अपने अकाउंट का name change करना चाहते हो तो पहले आपको अपने फेसबुक अकाउंट को Miniclip आईडी में कन्वर्ट करना होगा, इसलिए मैं दोनों ट्रिक्स एक ही वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को कंप्लीट देखना, अगर आप बीच बीच में स्किप करोगे तो स्टेप्स मिस हो सकते हैं, जिससे आपके अकाउंट को भी रिस्क हो सकता है। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप करे देखना और अच्छे से सुनना मैं क्या कहूँगा। मैं हर बार कहता हूँ कि ध्यान से देखना, बट फिर भी कुछ व्यूअर से मिस्टेक हो जाती है। चलो कोई बात नहीं, सिर्फ आपको इस वीडियो में जैसा दिखाया जाएगा सिर्फ वही करना है। अगर आपके सामने कुछ अलग ऑप्शंस आए, फॉर एग्जाम्पल आपका अकाउंट किसी जीमेल से लिंक है, तो वहां आपको कंटिन्यू का ऑप्शन शो होता है। कंटिन्यू पर क्लिक मत करिएगा, इससे आपका अकाउंट डिसेबल हो सकता है। सो प्लीज़ ध्यान से देखना हर एक स्टेप को। अब हम अपना प्रोसेस शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आप फेसबुक अकाउंट को Miniclip आईडी में कन्वर्ट कैसे कर सकते हो। तो सबसे पहले आपने गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च करना है गूगल प्ले गेम्स और इस ऐप को सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों इस ऐप को सिर्फ इंस्टॉल करना है, अभी ओपन नहीं करना। और इसके बाद आपने सीधा अपनी गेम को ओपन कर लेना है। और इस स्टेप में आपने वो आईडी लॉगिन करनी है जो आप मिनी क्लिप में कन्वर्ट करना चाहते हो।
मेरा Facebook अकाउंट लॉगिन हो चुका है। Name and unique I D भी आप देख लीजिए। इसी अकाउंट को मैं मिनीक्लिप में कन्वर्ट करके दिखाऊंगा और वर्जन भी आपको चेक करा देता हूँ। लेटेस्ट वर्जन है फाइव पॉइंट फोर पॉइंट टू। और इसके बाद दोस्तों आपने गूगल प्ले पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपने उस ईमेल को सिलेक्ट करना उसको लिंक करना चाहते हो। ये आप पढ़ भी सकते हैं। आपने सिंपली क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने अलाउ और डिनाई के ऑप्शन आएंगे। आपने अलाउ पे क्लिक कर देना है और पढ़ भी सकते हो आप। एक एक स्टेप को आप दोस्तों ध्यान से देखते रहिए। और आप देख सकते हैं मेरा गूगल से सक्सेसफुली लिंक हो चुका है आईडी। थोड़ा यहाँ अचीवमेंट्स वगैरह अनलॉक होने में टाइम लेगा और इसके बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। और अब देख लीजिए हमारा गूगल से अकाउंट सक्सेसफुली लिंक हो चुका है। आपको यूनिक आईडी एंड name भी दिखा देता हूँ, देख लीजिए आप। इसके बाद आपने सिंपली अपनी आईडी को लॉग आउट कर देना है। आपने सीधा लॉग इन विद मिनीक्लिप पे क्लिक कर लेना है और फॉरगॉट पासवर्ड पे आपने क्लिक कर देना है। और इस पे क्लिक करने के बाद आपने वहां पे वो ईमेल को एंटर करना है जो आपने गूगल से लिंक की थी। मैंने इस ईमेल को वहां पे लिंक करा था तो मैं एंटर कर देता हूं। इसके बाद आपने रीसेट पे क्लिक कर देना है। रीसेट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ देख लीजिए ईमेल सेंड लिखा हुआ आ रहा है। इसका मतलब मिनीक्लिप कम्युनिटी ने आपके पास मेल करी होगी। आप वो मेल को चेक कर लीजिए। टाइम भी आप देख लीजिए। देख लीजिए साथ के साथ मेल आ चुकी है। टाइम देख लीजिए, सेम टाइम पे मेल आ चुका है। और अब आपने सिंपली मेल पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके पास रीसेट पासवर्ड का ऑप्शन आ रहा होगा, आपने उस पर क्लिक कर देना है और आप ब्राउजर में एंटर हो जाओगे। देख लीजिए अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। New password and confirm password लिखा होगा। आपने यहाँ पे अपना पासवर्ड रख लेना है जो आप रखना चाहते हो। मैं अपना पासवर्ड रख लेता हूँ और इसके बाद आपने सेव सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। सेव सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आप देख लीजिए हमारा पासवर्ड रखा गया है और आपने सीधा अपनी गेम को ओपन कर लेना है।
गेम को ओपन करने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार लॉगिन करके हमारी Miniclip में कन्वर्ट हो चुकी है। आपने ईमेल को एंटर कर लेना है और जो आपने पासवर्ड बनाया था वो आपने राइट डाउन करके सिंपली लॉगिन कर लेना है। देख लीजिए सक्सेसफुली Miniclip में लिंक हो चुकी है आईडी। यूनिक आईडी देख लीजिए, name वगैरह आप देख लीजिए। सेटिंग्स में भी आपको चेक करवा देता हूँ, देख लीजिए। और लेटेस्ट वर्जन है फाइव पॉइंट फोर पॉइंट टू। तो दोस्तों अब हमारा Facebook account successfully Miniclip I D में कन्वर्ट हो चुका है। अब आपको बताता हूँ कि इस आईडी का name चेंज कैसे करते हैं। हाँ, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है बट ध्यान से देखोगे और सुनोगे तो समझ आ जाएगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ आईडी का name. मैं इसी आईडी का name चेंज करके दिखाऊंगा आपको। और इसके बाद आपने फेक जीमेल अकाउंट बना लेना है। उसके लिए आपने अपने जीमेल ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऐड अनदर अकाउंट का ऑप्शन आ रहा होगा, आपने वहां पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपने गूगल पे क्लिक कर देना है। गूगल पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपने क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है और फॉर my self select कर लेना है। इसके बाद आप name वगैरह कुछ भी डाल दीजिए। दोस्तों ये फेक जीमेल है बिल्कुल। अब आपने अपना डेट ऑफ बर्थ रख लेना है। दोस्तों ये बिल्कुल भी फेक है, आप कुछ भी रख सकते हैं। इसके बाद आपने जीमेल एड्रेस को सिलेक्ट कर लेना है। जो भी इन्होंने सजेस्ट करा है आप वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। और अब अपना पासवर्ड रख लेना है। पासवर्ड रखने के बाद आपने नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट करने के बाद यस I am इन पे क्लिक कर देना है आपने। I agree पे क्लिक कर दीजिए और दोस्तों आपका फेक जीमेल अकाउंट रेडी हो जाएगा। और दोस्तों अब आपने अपनी गेम को ओपन कर लेना है। गेम को ओपन करने के बाद आपने गूगल प्ले पे क्लिक कर लेना है और आपने यहाँ पे वो जीमेल एड्रेस को सिलेक्ट करना है जो अभी अभी हमने फेक जीमेल अकाउंट बनाया है। आप उसको सिलेक्ट कर लीजिए। इससे आपका एक न्यू अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। ये दोस्तों फेक अकाउंट होगा, आप बस वीडियो को देखते रहिए, आपको समझ आ जाएगा। अब आप अलाउ कर लीजिए, पढ़ भी सकते हैं आप।
और अब यहाँ पे ट्यूटोरियल कंप्लीट कर लीजिए। मैं यहाँ पे थोड़ा फास्ट कर देता हूँ। अब दोस्तों देखिए, अब सारी बात है यहाँ पे समझने की। अगर आपने यहाँ पे अब समझ लिया तो आपको आगे जाके कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। बस आप ध्यान से देखना हर एक स्टेप को। मैं आपको बार बार यही बात कहता हूँ, अगर आपने अब कोई भी स्टेप्स मिस करे तो आगे जाके आपके अकाउंट को भी रिस्क हो सकता है। तो प्लीज़ हर एक स्टेप ध्यान से देखना और अच्छे से सुनना मैं क्या कहूँगा। तो दोस्तों अब हमारा गूगल अकाउंट क्रिएट हो चुका है। यूनिक आईडी भी आप देख लीजिए। और एक बात मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आप वो Facebook आईडी को लॉगिन करना जिसको आप name change करना चाहते हो। मैं इस आईडी का name change करना चाहता हूँ तो मैंने ये लॉगिन कर रखी है आईडी, देखते रहिए आप। और लॉगिन विद Facebook पे अब क्लिक कर लेना है। इससे आपका वो पुरानी आईडी इससे कनेक्ट हो जाएगी। कोई घबराने वाली बात नहीं है। आप पहले मिनी क्लिप में कन्वर्ट कर लीजिए अपने अकाउंट को, इससे कोई रिस्क नहीं होने वाला। और अब आपने येस पे क्लिक कर लेना है। तो अब मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। देखिए, इससे आपका जो ओल्ड Facebook अकाउंट था वो इस अकाउंट से लिंक हो जाएगा, ठीक है। और अब आपने कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं मेरे ओल्ड Facebook अकाउंट इस अकाउंट से लिंक हो चुका है। कोई घबराने वाली बात नहीं है, आपकी मिनी क्लिप पर है आईडी, यूनिक आईडी आप देख लीजिए। और दोस्तों अब आपने अपनी आईडी को लॉग आउट कर लेना है और जो आपका ओल्ड अकाउंट था उसको आपने मिनी क्लिप से लॉग इन कर लेना है। और जो ये आपका ओल्ड अकाउंट है उससे आपका फेसबुक अनलिंक हो चुका है। और अब आप ये देख सकते हैं जो हमारा ईमेल में नाम था वो ऑटोमेटिकली वही रखा गया है, आप देख लीजिए। और मैं एक और बात आपको बताना चाहता हूँ, मेरे पास कुछ Instagram पे डीएम्स आ रहे थे कि मैं अपना न्यू Facebook अकाउंट ना क्रिएट नहीं करना चाहता, मैं उसी ओल्ड Facebook अकाउंट को ही रखना चाहता हूँ और ऐसा बताओ मेरे को कि मेरा name भी चेंज हो जाए। तो दोस्तों ये सब पॉसिबल नहीं है। चलो कोई बात नहीं, फिर भी मैं आपको एक बार चेक करवा देता हूँ कि ये सब पॉसिबल है या नहीं। अब देखिए, मैंने ओल्ड Facebook अकाउंट को मेरी फेसबुक एप्लीकेशन में लॉगिन कर रखा है।
और अब मैं लॉगिन विद Facebook पे क्लिक करता हूँ तो देखिए अब मेरे सामने ये ऑप्शन आ रहा है। अब मैं आपको सीधा सीधा इसका मतलब बता देता हूँ। देखिए जो हमारा ओल्ड Facebook अकाउंट था ना, वो किसी और अकाउंट से रीलिंक है इस टाइम। तो अब आप इसको इस अकाउंट के साथ लिंक नहीं कर सकते। हम ये सिर्फ दो बार कर सकते हैं। अगर हम तीसरी बार करने जाएंगे तो यही ऑप्शन आता है। या तो आप अपना नाम यही रख सकते हो जो आपका जीमेल एड्रेस का है, और अगर आपने कोई और नाम रखना है तो आप अपना न्यू Facebook अकाउंट बना लीजिए और उस पर वो नाम रखिए जो आप रखना चाहते हो और सिंपली इस अकाउंट के साथ कनेक्ट कर दीजिए। मैं आपको एक बार करके दिखा देता हूँ। मैंने अपना फेसबुक अकाउंट बना के रख लिया है, आप भी अपना रख लीजिएगा, बट आपको साठ मिनट्स तक वेट करना होगा। आप साठ मिनट्स बाद ही पूल से कनेक्ट कर सकते हो, ये एक रूल होता है। अब देखिए मैं आपको चेक करवा देता हूँ। मैंने अपना न्यू फेसबुक अकाउंट बनाया हुआ है और इस अकाउंट का मैंने वो नेम रखा है जो मैं रखना चाहता हूँ, और आप भी अपना रख लीजिएगा जो आप रखना चाहते हो। और इसके बाद आपने अपनी गेम को ओपन कर लेना है। गेम को ओपन करने के बाद आपने मेन आईडी मिनी क्लिप से लॉगिन कर लेनी है। मैं आपको एक बार अकाउंट भी चेक करवा देता हूँ। वही सेम अकाउंट है जो मैंने पहले मिनी क्लिप में आपको कन्वर्ट करके दिखाया था। यूनिक आईडी एंड नेम देख लीजिए। अब आपने सिंपली लॉगिन विद Facebook पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। फिर आपने कंटिन्यू एज स्किन पे क्लिक कर देना है। इससे आपका ये नाम रखा जाएगा। फाइव पूल कैश भी मिल चुके हैं। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं हमारा नेम सक्सेसफुली चेंज हो चुका है। यूनिक आईडी भी आप देख लीजिए, वही है जो मैंने आपको पुरानी दिखाई थी, और आपको वर्जन भी चेक करा देता हूं। देख लीजिए लेटेस्ट वर्जन है फाइव पॉइंट फोर पॉइंट टू। तो दोस्तों अब ये वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है, इसलिए अब हम वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, comment करना और अपने पूल फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो चलिए अब हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.